काफ़ी पर्सन को इंस्टाग्राम रील्स के अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है। जैसे ही वो अपनी इंस्टाग्राम रील्स को अपलोड करते हैं hashtag लगा करके, तो hashtag लगाने के बाद में उनकी जो रील्स की वीडियो होती है जब वो अपलोड हो जाती है तो वो जो hashtag होते हैं वो उनको show नहीं करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ये video चल रही है और नीचे में जो है hashtag कुछ लगे हुए हैं, तो ये जो नीचे में hashtag लगे हुए हैं ये show नहीं करते हैं। काफ़ी पर्सन के डीएम्स मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे देखने को मिल रहे हैं जो कि कह रहे हैं कि भाई हमारे इंस्टाग्राम reels video जब हम अपलोड करते हैं उसके अंदर hashtag लगाते हैं, लेकिन hashtag लगाने के बाद जब हम उसको अपलोड कर देते हैं तो वो जो hashtag होते हैं वो show नहीं करते हैं। ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और इस प्रॉब्लम को हम कैसे solve करें, तो आज की इस video के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को solve कर सकते हो। ये जो hashtag आप डालते हो, ये जो show नहीं हो रहे हैं, ये कैसे आप show कर सकते हो। Video को स्किप करके नहीं देखना है, video को एंड तक देखना है। Video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid SS YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज इसके लिए आपको जो है अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर जाना होगा। तो यहाँ से हम चलते हैं मोबाइल की सेटिंग के अंदर। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो हमने अपने मोबाइल की सेटिंग को क्लिक कर लिया है। उसके बाद में हमारे सामने ऐसा इंटरफेस आ गया है। अब यहाँ पर हमें जाना है ऐप मैनेजमेंट के अंदर। हर फोन के अंदर ये अलग-अलग नेम से होता है, किसी में एप्लीकेशन मैनेजर के नाम से होता है, किसी में ऐप मैनेजमेंट के नाम से होता है, किसी में ऐप के नाम से होता है। मेरे फ़ोन के अंदर ऐप मैनेजमेंट के नाम से है, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद में सबसे ऊपर में ऐप लिस्ट है, इस पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद में अब हमारे फ़ोन के अंदर जितनी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड हैं वो सारी की सारी यहाँ पर आ जाएंगी। अब हमें यहाँ पर तलाश करना है इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को। तो यहाँ से ऊपर से हम सर्च कर लेते हैं इंस्टाग्राम। जैसे हमने इंस्टाग्राम को सर्च किया तो इंस्टाग्राम आ गया है, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद में ऐसा इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर स्टोरेज पर क्लिक करेंगे। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दो ऑप्शन हमें दिखाई देंगे, क्लियर डाटा, क्लियर कैचे। इन दोनों को आपको क्लियर करना होगा। क्लियर करने से पहले आपको जो है अपने इंस्टाग्राम में ये देखना है कि इंस्टाग्राम के रील्स के ड्राफ्ट के अंदर आपने कुछ video को सेव करके तो नहीं रखा है। अगर आपने उनको सेव करके रखा है ड्राफ्ट के अंदर तो सबसे पहले उनको अपलोड कर लीजिए, क्योंकि क्लियर डाटा क्लियर कैचे करने के बाद में वो video भी डिलीट हो जाती है, बाद में आप फिर मुझे कहोगे। और आपका जो आईडी है उसका पासवर्ड वगैरह भी आपके याद होना चाहिए, क्योंकि आपको अगेन फिर से अपनी आईडी को लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर आने के बाद में जब आप क्लियर डाटा क्लियर कैचे कर लेंगे उसके बाद में यहाँ से बैक आ जाएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है अनइंस्टॉल का, यहाँ से इस इंस्टाग्राम को अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद में आपको जो है प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में आपको क्या करना है, वहाँ से इंस्टाग्राम को आपको डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर पर आना है, यहाँ पर सर्च करना है इंस्टाग्राम और इंस्टाग्राम को आपको डाउनलोड कर लेना है। इंस्टाग्राम जब आप डाउनलोड कर लेंगे, इसको ओपन करेंगे, आईडी को लॉगिन करेंगे और आपकी जो वो प्रॉब्लम आपको आ रही थी, hashtag show nahi ho rahe the, 100% आपकी वो problem solve हो जाएगी इस प्रोसेस को फॉलो करके। ये कभी-कभी बग आ जाता है जिस कारण से हमें इस तरह की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है बस उसको फॉलो करना है, उसके बाद में आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो 100% फिक्स हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।